हाई गाइस सलाम अलेकूब वेलकम बेक तो मैं यूट्यूब चैनल अलीज लाइफ तोड़े आम गएंग तो शो यू नियो हेर लोशन लवार्स जो लोग नियो हेर लोशन यूस करने वाले हैं मेरे भाई लोग उनको दिमाग में कन्फ्यूजन रहता है कि जी लोशन के साथ में रॉलर कौन से साइज का इस्तमाल करना चाहिए और घ्ड़ का यह तो मैं आज आपको बताता हूँ वैसे तो आप कोई से वह साइज का इस्तमाल कर लिए लेकिन वक्त के हिसाप से कौन सा लोशन के साथ मैं और कौन से टाइम पर कौन सा रॉलर इस्तिमाल करना चाहिए ये मेरे पास में टीन रॉलर हैं तीन साइज की हैं 0.5 का 1 का and 1 का ठीक है जी तो मैं आपको बताता हूँ कौन सा वाला इस्तिमाल करना चाहिए शुरू में कर यह तो यह सकते हैं अव यह 1.5 का है इसे मेद्धर निशान लगा यह 1.5 का है और इसमें यह निशान 14 निशान यह 0.5 का तो सबकुछ एक ही है 540 uh इने तीनों में फॉर कर दिखाता हूँ अभी यह आप सब्सक्राइब में और ऐहां में देख़ दिया यह वा यह थी के जी मिक्स हो मैं इसलिए बज्वाli यह डिल का है और यह है हाफ बाला यह नी पॉइंट फाइप का और यह है वन का यह बनका है तो आप देखेंगे यह जो पॉइंट फाइप का है यह देखिए आप यह पॉइंट फाइप का है इसकी जो निडिल्स हैं वह बहुत छोटी है चोटी चोटी है तो मेरे हिसाब से शुरु आती टाइम में जो है पॉइंट फाइप का ही इस्तिमाल करना चाहिए वह क्यों करना चाहिए मैं अभी आपको बताता हूं और थोड़े टाइम के बाद में जो है आप वन का इस्तिमाल कर लें यह वन पॉइंट फाइप का कर लें यह देखो आप 1.5 की थोड़ी निडिल्स बड़ी दीख रही होगी आपको यह देखिए आप इसकी निडिल्स छोटी-छोटी है इसकी थोड़ी बड़ी दीख रही होंगी कि देखो जी सब्सक्राइब करते हैं के लिए रहा है तो ऐसा क्यों करना चाहिए मतलब शुरू आती मैं पॉइंट 5 का क्यों करना चाहिए और बाद में डिल्स का क्यों करना चाहिए या एक का क्यों करना चाहिए काइन के हिसाब से वह इसलिए करना चाहिए यह आप यह आप देखिए यह 0.25 का है यह मतलब थोड़ा अंदर तक कम जा रहा है यह 0.5 का है यह थोड़ा और अंदर जा रहा है यह 1 का यह थोड़ा और अंदर जा रहा है यह 1.5 का यह थोड़ा और अंदर जा रहा है यह 2.2 का है यह थोड़ा और अंदर जा रहा है मतलब अंदर क सब्सक्रेश में नंदर जा रहां इसका था कुरा या जा को लोग करते हैं सब्सक्रेश करते हैं तो आप अंदर तक ज्यादा ढाइए तो शुरुवाती आप 10 दिन 15 दिन के अंदर हर किसी को हेड़ पेन होता है कुछ लोग होंगे जिनको नहीं होता है लेकिन मैक्सिमम लोगों को सर में दर्द होता है तो आप पहले शुरुवात में थोड़ा हलका वाल लीजिए क्योंकि अगर बड़ा वाले लेंगे तो ज्या आधे दर्द होगा तो वह दर्द आप सहन नहीं कर पाएंगा आप सोचेंगे शार लोशन का कुछ एफेक्ट हो रहे है क्या या रोलर का कोई एफेक्ट हो रहा है तो एफेक्ट नहीं होता लेकिन यह निडिल्स जो है ना यह चुबती है इसके अंदर इसकिन के तो उसका फरक है सिर्फ तो आप स्टाइटिंग टाइम में पॉइंट फाइब का इस्तिमाल करो जैसे आपकी इसकिन थोड़ी थोड़ी उपर वाली सोफ होती रहेगी आधत सी बन जाएगी तो आप जिए वन का इस्तेमाल करना शुरू करते हैं उससे आपका जो है मतलब फिर जब करेंगे ना तो से रिजल्ट अच्छा आएगा इसकिन अंदर तक अच्छा घुसेगा तो उसके अंदर लोशन भी अच्छा जाएगा ठीक है लोशन अच्छा जाएगा तो मतलब रिजल्ट भी अच्छा हैगा और जया सर को जरूर धोलेना चाहिए लगाने से पहले मारने से पहले जाहें मेरे भाई कुछ लोग खाली जो रोलर मारने वाले वह भी जो लोशन और रोलर दोनों करने वाले वह भी क्योंकि सर के अंदर जाहें नहीं चाहिए और आप जोंसन बेबी का कोई सब्सक्राइब अब लेकिन देख लेना जादे केमिकल बगर आज नहीं हो थोड़ा नॉर्मल हो उसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं ठीक है और मेरे भाई अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना वैल आइकन नवाना और मिलते हैं अगली वीडियो में अल्ला हाफिस किसी भी मेरे भाई को लोशन रोलर कुछ भी चाहिए होगा तो मुझसे राफ्ता करने ला और मैं डिस्क्रिप्शन अपना नमबर दे दूँगा ठीक है जी और अल्ला हाफिस